नमस्कार आप देख रहे हैं हमीरपुर हर्चल बड़ी खबर सामने आ रही है हमीरपुर के जिला स्पतार से जहां स्वास्ते विफाक की बग्दिला परवाही सामने आई है जहां स्टाफ नर्स पर अस्पताल में भड़ती बच्चों को गलती इंजेक्शन लगानी का आरोप लगाया जा रहा है बताते चलें की स्टाफ नर्स द्वारा इंजेक्शन लगाने से छे मासूम बच्चों की हालत खराब हो गई और जिसकी चलते एक मासूम बच्ची की अस्पताल में ही मौत हो गई जबकि दो बच्चों को गंभीर हालत में कान को रिप फर्क किया गया है अचानक हुई इस घटना से परिचनों ने अस्पताल में जंकर हमगामा किया पूरा मामला हमीर्फुर के जिलास्पताल का बताया जा रहा है इस घटना बच्चों को दे दिया गया तो एक अदम यह बच्चे बेचान से अफ़ाने लगे और वहां से बस तरहने लगे कि ले जाओ अमर्जंसी ले जाओ निचे ले जाओ उतर प्रदेश सकार भले ही प्रदेश में स्वास्त सेवाओं को बहतर बनाने के लिए दिन रात मेनत कर करोड़ों की योजनाय बना कर प्रदेश में लागू कर रही है लेकिन जनपध्य हमीर्पुर का स्वास्त विभाग प्रदेश सकार की मेनत और योजनाओं को पलीता लगाने का काम कर रहा है जिसके बानगी दिखने को तब मिली जगसिला अस्पताल में बीमार 6 बच्चों को एक नर्स द्वारा घरत तरीकर से इंजेक्शन देने से सब भी 6 बच्चों की हालत बिगर गए जिसमें एक मासुम बच्ची की अस्पताल में ही मौत हो गए जबकि दो बच्चों को गंपीर हालत ने कान पूरिप फर्द किया गया परिजनों ने अस्पताल में जमकर हंगामा किया और स्टाफ नर्ट द्वारा लापरवाही कारोब लगाया है इस तरह के कारनामों से विलास पता लक्सर सुर्खियों में बना रहता है अस्ट इस दो पताए कार भाद में बना फोर्द को बच्चे को आप दो फरकरते हैं थो ने वह बतायका है लेकर हो गरीव है जाना नहीं चानते हैं आपको पिश्वास हैं आपको करते हैं यूरोगी के विले खिर हैं झाल झाल झाल